Good morning students, welcome again in this class. We learn alphabets M and O in our previous class. Now today we will P, Q, R alphabets. Okay students, small alphabets P, Q, R and 3 letters. आज हम 3 letters की practice करेंगे. तो आपको carefully, आज की अच्छे से आपको देखना है कि किस तरह से P, Q, R make करते हैं. Okay students, start. Look at the board at the ground. Letter P. P. First line से start किया. S से start किया, थर तक ले कर आए. P. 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 Letter P. First से start किया, फिर से second तक ले कर आए. Second से, थर तक, थर से, फोर तक. Letter P. Q. Q. Second से start किया, थर तक ले कर आए. फिर इसको ऐसे touch किया. Second को touch करते है, फोर तक ले किया है. फोर से slant किया. क्या बन गया? Q. P. Q. R. R को थर्ड से start किया. क्या है, थर अज़ी से start किया. फिर से के दे को touch किया. Second से, यहां मुड़े में गया है. फिर मिल्से, हाफ कर बन गया. क्या बन गया? R. P. Q. R. Watch carefully. P. Repeat again. Second से start किया. पिर यहां तक लेकर आए इसको क्या बन गया पी क्या बन गया ये पी पी के बाद क्यूँ क्यूँ सेटिंड को टच करते हुए थर्ड को टच किया स्कूल स्टैंडिंग लाइन यानि कि फोर तक लेकर आए इसको स्लैंट किया क्या बन गया क्यूँ क्यूँ आर सेक्ड थर्ड से स्टाट किया सेक्ड तक लेकर गई सेक्ड से फोल्ड किया फिर आप कर्ण बनाया क्या बन गया आर रिपीट अगें पी फिर से स्टार्ट किया, फोर तक लेकर आए, फिर सेकेंड को टच किया, थर्ड तक लेकर आए, क्या बना गया, पी, क्यूँ, सेकेंड से स्टार्ट किया, थर्ड तक लेकर आए, थर्ड लाइन को टच किया, Standing line बनाई फिर 4 तक लेकिया 4 line को touch किया और क्या बनाई Slant, एक slant line ओके Watch carefully students R 3 से start किया फिर 2 को touch किया यहां से इसको fold किया ऐसे fold किया इसको half कर्व बनाया R तो आज हमने क्या किया Small alphabets P, Q, R इस वको अपनी notebook में need and clean no doubt करना है Okay students, और आपको practice भी करते रहना है Okay students Thank you